Very good evening guys, मेरा नाम है विवेक पांडे, स्वागत है एसएससी अड्डा यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों शाम के पांच बज चुके हैं और मैं लेके आ चुका हूं computer की क्लासेस। दोस्तों अब आपको ये मालूम है, हम बात करें सीजीएल की, सीएचएसएल की, अब computer के बिना एग्जाम क्वालिफाई करना है मुश्किल। अगर ये ऐसी समस्या आ चुकी, समाधान भी क्या है, समाधान आपको रोजाना शाम पांच बजे यहां मैं दे रहा हूं। अभी मैं एक नई सीरीज मैंने स्टार्ट की, लक्ष्य। लक्ष्य क्या है, यानी कि आईबी सॉरी लक्ष्य एसएससी सीजीएल मेरा है, CGL tier two, CHSL tier two, ये दोनों के एग्जाम है जो अभी हमारे पास नियरेस्ट बाय है। तो उसके लिए यहाँ पे मैं कंप्लीट लक्ष्य सीरीज लेके आ रहा हूँ और यहाँ पे मैं करवा के आ रहा हूँ, क्योंकि अभी सीजीएल टीयर वन का एग्जाम जस्ट कंप्लीट अभी चल ही रहा है वैसे, और कुछ लोगों का एग्जाम हो चुका है, कुछ लोगों का बाकी है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए कि अब टीयर टू का पेपर हमारा होने वाला है, यहाँ पे मैं कंप्लीट क्लासेस प्रोवाइड कर रहा हूँ ये शाम पांच बजे। इससे पहले वाली वीडियो मैंने क्या किया था तो आपको मालूम होगा कि सीजीएल दो हज़ार बाईस में जो टीयर टू में क्वेश्चंस आए थे उस क्वेश्चन को मैंने कंप्लीट सॉल्व करके आपको दिखाया था। आज क्या करने वाला हूं दोस्तों, आज हम सीजीएल दो हज़ार बाईस को टारगेट, दो हज़ार तेईस को टारगेट करते हुए हम मॉडल पेपर है वो आज आपके साथ सॉल्व करने वाले हैं। यानी कि आपको यहाँ पे कुछ या मैं आपको ये भी बता देता हूं कि आज के कुछ सीरीज में आपको वैसे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे कि दो हज़ार बाईस से पहले जो एसएससी का एग्जाम हुआ करता था उस दौरान computer के दो चार क्वेश्चंस आ, आते थे उस दौरान, तो उसमें वो भी क्वेश्चन है जो आज की क्लास में आपको देखने को मिले। यानी कंप्लीट आपको एसएससी पैटर्न बेस्ड क्वेश्चंस देखने को यहाँ पे मिलने वाला है, which target for CGL, CHSL and other competitive examination. तो let us start the session. Session को कॉपी कीजिए, जिस भी स्टडी ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं वहां पे सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि मैक्सिमम बच्चे यहाँ पे कनेक्ट हो पाए और ज्यादा से ज्यादा इस क्लास का लुत्फ उठा पाए। ठीक है, let us start the session. पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा आपके सामने। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है दोस्तों, क्या पूछा गया है यहाँ पे देख पा रहे हैं, which among the following standard protocol is the mostly used by the internet. सबसे इंटरनेट पे सबसे ज्यादा इस्तेमाल हुआ होने वाला प्रोटोकॉल इनमें से कौन सा है, most widely used. Which among the following standard protocol, सबसे पहले तो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल बोला है, और वो जो सबसे ज्यादा इंटरनेट पे इस्तेमाल हो रहा है वो कौन सा होगा, वो एचटीटीपी होगा, टीसीपीआईपी होगा, एसएमटीपी होगा या एफटीपी होगा। दोस्तों राइट आंसर यहाँ पे हमारा होने वाला है टीसीपीआईपी। ये टीसीपीआईपी क्या है तो दोस्तों आपको ये मैं बता दूं, टीसीपीआईपी बेसिकली एक नेटवर्क नेटवर्क मॉडल की कैटेगरी में आता है, लेकिन कैसा नेटवर्क मॉडल, एक प्रोटोकॉल बेस्ड नेटवर्क मॉडल। कहने का मतलब है कि सब आप, आज हम लोग जो इंटरनेट इस्तेमाल कर पा रहे हैं ड्यू टू टीसीपीआईपी से ही इस्तेमाल कर पा रहे हैं। तो टीसीपीआईपी प्रोटोकॉल है, याद रखिएगा, जिसका सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। ये एक ऐसा प्रोटोकॉल बेस्ड नेटवर्किंग मॉडल है जिसमें प्रोटोकॉल की ज्यादा महत्व होती है। तो टीसीपीआईपी जिसका फुल फॉर्म वो भी मैं बताता हूं, transmission control protocol, transmission control protocol, internet protocol, transmission control protocol, ठीक है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है।
और हमारा इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये मेरा हो गया। तो right answer will be TCP/IP is the right answer, ठीक है। एक बार सेशन को कॉपी करके सारे ग्रुप में शेयर कर दिए। थोड़ा सा और बाकी सारे ऑप्शंस के बारे में बात करते हैं। एचटीटीपी क्या है दोस्तों? एचटीटीपी भी एक प्रोटोकॉल होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है किसी भी वेब पेज को एक्सेस करने के लिए। अगला एसएमटीपी क्या है? एसएमटीपी का मतलब होता है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। यह भी एक प्रोटोकॉल है जिसका यूज किया जाता है मेल को ट्रांसफर करने के लिए। अगला है एफटीपी, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, जिसका यूज होता है फाइल को अपलोड करना और डाउनलोड करने के लिए, दैट इज द एफटीपी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कैटेगरी में। ये SSC CGL 2017 में जो पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन है वो आपको देखने को मिला होगा, ठीक है। Which among the following is a modifier key? Modifier key इनमें से कौन सा है? कंट्रोल, शिफ्ट या अल्ट है या ऑल ऑफ द अबव, इनमें से मॉडिफायर की की कैटेगरी में कौन आता है? दोस्तों अगर मैं बात करता हूं, मैं यहाँ पे मॉडिफायर की के बारे में बात करूं, या उसे हम लोग कॉम्बिनेशन की भी कह सकते हैं, या उसे हम लोग कॉम्बिनेशन की भी कह सकते हैं। इसमें आता क्या है? इसमें मेरा कंट्रोल भी आता है, शिफ्ट भी आता है, अल्ट भी आता है, यानी कि all of the above is the right answer, all of the above is the right answer, ठीक है। इसके अलावा एक पॉइंट और याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि इनमें से कौन सा है जो टॉगल की है, अगर आपसे टॉगल की पूछा जाए तो गाइस टॉगल की में हमारा क्या आ जाता है, तो बेसिकली उसमें कैप्स लॉक आ जाता है, ठीक है, आपको उसमें नम लॉक आ जाता है और आपका उसमें स्क्रॉल लॉक आ जाता है। ये सब जो है वो उस कैटेगरी में आ जाता है, दैट इज द ये हमारा, ठीक है। चलिए अब आता है अगले क्वेश्चन में, a computer execute program in the sequence. A computer जो है जब भी उसमें कोई भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है वो किस ऑर्डर में करता है, यानी एग्जीक्यूशन ऑफ ऑर्डर क्या है आपके प्रोग्राम का, किसमें, तो कंप्यूटर के अंदर में। कंप्यूटर में कोई भी डेटा हम दे रहे हैं आ, वो किस ऑर्डर पे वो काम करता है, ये क्या है थोड़ा सा इसके बारे में आपको बता दूं। बेसिकली क्या होता है, फैच करने का मतलब होता है लेना, डिकोड करने का मतलब होता है प्रोसेस करना, और एग्जीक्यूट करने का मतलब होता है रिजल्ट देना। तो फैच, डिकोड और एग्जीक्यूट ये तीन ऑर्डर है। तो कौन सा सही ऑर्डर में, तो right answer option number C होगा, क्योंकि ये क्या है, आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि गाइज ये सीपीयू हमारा होता है, सीपीयू जो है जस्ट बगल में हमारा रैम होता है, तो रैम से हमारा डेटा लेता है तो उसे हम लोग कहते हैं फैच करना, ये मेरा फैच करना हो गया। अब सीपीयू उसको प्रोसेस करता है, सीपीयू उसको क्या करता है गाइस, सीपीयू उसको प्रोसेस करता है, जिसको करना कहते हैं डिकोड करना, ठीक है, डिकोड करना। तो इंस्ट्रक्शन जो लेता है उसको फैच कहते हैं, कैरी इन इंस्ट्रक्शन को फैच कहा जाता है, और प्रोसेस द डेटा उसे हम लोग डिकोड कहते हैं, और प्रोसेस करने के बाद ये रिजल्ट रिवर्ट करता है जिसे हम लोग एग्जीक्यूट कहते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं गाइस, उसे हम लोग एग्जीक्यूट कहते हैं। तो फैच, डिकोड और execute, this is the three order. पहले फैच करेगा यानी कि कैरी इन इंस्ट्रक्शन, डिकोड करेगा यानी उसके साथ प्रोसेस करेगा और फिर आपको एग्जीक्यूट करके देगा, that is the final answer, that's it, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में। ये SSC CGL 2015 में ये क्वेश्चन देखने को मिला था कि इनमें से कौन सा मेमोरी यूनिट की ये सही ऑर्डर में ये है, ठीक है। मेमोरी हिरार्की का कौन सा इनमें से सही ऑर्डर है दोस्तों, ये आपसे पूछा गया है। तो मेमोरी यूनिट का सही ऑर्डर क्या है इसमें, तो सबसे छोटा से लेकर, मतलब छोटा से लेकर बड़ा की ओर जाना है। तो गाइज अगर देख पा रहा हूं सबसे छोटा मेरा बिट होगा, उसके बाद बाइट होगा, उसके बाद फील्ड होगा, रिकॉर्ड होगा, ठीक है, उसके बाद फाइल होगा और उसके बाद डेटाबेस होगा। यानी कि ये सही ऑर्डर है। इसको बढ़ते हुए क्रम में आपको सजाना था। बहुत सारे बिट को जोड़ेंगे तो मेरा बाइट बनता है, बहुत सारे, ठीक है ठीक है ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल, उस बहुत सारे बाइट को जोड़ेंगे तो फील्ड बनेगा, बहुत सारे फील्ड को जोड़ेंगे तो रिकॉर्ड बनेगा, बहुत सारे फील्ड रिकॉर्ड को जोड़ेंगे तो फाइल बनेगा और बहुत सारे फाइल को जोड़ेंगे तो मेरा डेटाबेस बनेगा, that's it, ठीक है, ये हो गया। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों वो देखते हैं। SSC CGL 2023 में ये प्रश्न जो आपको देखने को मिला था, which of the following is an impact printer, इनमें से कौन सा है जो एक इंपैक्ट प्रिंटर की कैटेगरी में आता है। इंपैक्ट प्रिंटर कहने का मतलब क्या होता है वो भी मैं आपको बता देता हूं। वो प्रिंटर जिसमें इंक और पेपर है वो एक दूसरे को टच करता है उसे हम लोग इंपैक्ट प्रिंटर कहते हैं। जिसकी प्रिंटिंग क्वालिटी खराब होती है उसे हम लोग इंपैक्ट प्रिंटर कहते हैं। तो गाइज अगर यहाँ पे ये पूछा गया है यहाँ पे कि इनमें से कौन सा है जो इंपैक्ट की कैटेगरी में है, यानी इंपैक्ट का क्या क्या फीचर है वो समझ लीजिए। इंपैक्ट प्रिंटर में जब प्रिंट हो रहा होता है तो इंक और पेपर एक दूसरे को टच कर रहा होता है, इसकी प्रिंटिंग क्वालिटी खराब हो पाती है, ये आपका क्या होता है, स्लो होता है। तो भाई अच्छा क्या है, तो इंपैक्ट प्रिंटर के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि वो सस्ता होता है, it is cheapest equipment. इस इंपैक्ट प्रिंटर में प्रिंट करने के लिए हेड और रिबन का इस्तेमाल किया जाता है। तो अब आते हैं इनमें से कौन सा है, ठीक है। चलिए तो दोस्तों अगर मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, which of the following is the impact printer, तो वो मेरा क्या हो गया, वो मेरा इनमें से वो मेरा डेजी व्हील प्रिंटर है, डेजी व्हील प्रिंटर है वो मेरा इंपैक्ट प्रिंटर हो गया, डेजी व्हील प्रिंटर है दोस्तों वो मेरा इंपैक्ट प्रिंटर हो गया। इसके अलावा और क्या होता है, इसके अलावा और याद रखिएगा, इसके अलावा हमारा क्या होता है, तो हमारा डॉट मैट्रिक्स है वो भी इस कैटेगरी में आता है, आपका चेन प्रिंटर है वो भी इस कैटेगरी में आता है, बहुत सारे प्रिंट, चेन प्रिंटर आ गया, डेजी व्हील प्रिंटर आ गया, ड्रम प्रिंटर आ गया, आ, ये सब है, लाइन प्रिंटर आ गया, ये सब प्रिंटर है जो हमारे इंपैक्ट की कैटेगरी में आते हैं। अब आपके दिमाग में सर नॉन इंपैक्ट क्या होता है, वो प्रिंटर जिसमें इंक और प्रिंट, इंक और पेपर एक दूसरे को टच नहीं करते हैं वो हमारा नॉन इंपैक्ट होता है। जैसे कि, जैसे कि हमारा याद रखिएगा, जैसे कि हमारा क्या है, आ, लेजर प्रिंटर वो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है, हमारा थर्मल प्रिंटर वो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है, हमारा ब्लू इंक जेट हो गया, बबल जेट हो गया, ये सब मेरा नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की कैटेगरी में आता है, that's it, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है दोस्तों, क्या पूछा गया है वो देखते हैं। Server are computer that provide resource to other computer connected. Server एक कंप्यूटर होता है जो हमें रिसोर्स प्रोवाइड करता है। सर्वर एक ऐसा कंप्यूटर होता है जो हमें रिसोर्स प्रोवाइड करता है, लेकिन वो सर्वर है वो किससे जुड़ा होता है रिसोर्स प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। Very good evening Suraj, very good evening. तो गाइज अगर पूछा गया है सर्वर एक कंप्यूटर है वो रिसोर्स, तो बेसिकली याद रखिएगा वो नेटवर्क से जुड़ा होता है, ठीक है। अब थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि सर नेटवर्क क्या होता है। तो सिंपल सा बात है, अगर दो या दो से अधिक कंप्यूटर को आपस में जोड़ते हैं तो ये मेरा नेटवर्क बनता है, ठीक है। नेटवर्क हमारा दो कंप्यूटर से भी बन सकता है, दो करोड़ कंप्यूटर से भी बन सकता है। अब जब दो या दो करोड़ कंप्यूटर हम लोग जोड़ पा रहे होंगे तो वहां पे क्या होगा कि एक कंप्यूटर ऐसा होगा जो सर्विस देगा और एक कंप्यूटर ऐसा होगा जो सर्विस लेगा। तो जो सर्विस प्रोवाइडर होता है बच्चों, जो सर्विस प्रोवाइडर कंप्यूटर होता है, जो सर्विस प्रोवाइडर कंप्यूटर होता है उसे हम लोग कहते हैं क्या, उसे हम लोग क्या कहते हैं, सर्विस प्रोवाइडर को हम लोग कहते हैं सर्वर, ठीक है। सर्विस प्रोवाइडर को हम लोग कहते हैं सर्वर। दूसरा हमारा हो जाएगा सर्विस रिसीवर, ठीक है। सर्विस रिसीवर हमारा जो होता है वो मेरा होता है क्लाइंट। सर्विस रिसीवर जो होता है वो मेरा होता है क्लाइंट। तो सर्विस प्रोवाइडर हो गया और service receiver is the right answer, ठीक है। तो और ये जुड़ा किससे होता है, तो ये मेरा नेटवर्क से जुड़ा होता है। तो that is जुड़ा पूछा गया है, इसलिए आंसर मेरा हो गया नेटवर्क, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं guys. Which of the following is not a type of broadband internet connection? इनमें से कौन सा है जो ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन का टाइप नहीं है? इनमें से कौन सा है जो ब्रॉडबैंड इंटरनेट का टाइप नहीं है गाइस? कौन नहीं है ये पूछा गया। अगर मैं बात करता हूं इनमें से कौन सा है, गुरुजी मेरा प्रणाम नहीं लिया, प्रणाम ले लिया सरिता, प्रणाम ले लिया यार, ठीक है। तो गाइज इस क्वेश्चन पे बात करते हैं, थोड़ा सा आंसर यहाँ पे ढूंढने की कोशिश करते हैं। इनमें से कौन सा है जो ब्रॉडबैंड का टाइप नहीं है? तो ब्रॉडबैंड कहने का मतलब क्या है, अगर इंटरनेट की स्पीड जो होती है, अगर इंटरनेट की स्पीड है वो 50 केबीपीएस से अधिक है, 50 केबीपीएस से आपकी अधिक है, तो उसे हम लोग ब्रॉडबैंड कहते हैं। कौन नहीं है? तो गाइज यहाँ पे डायलअप जो है ये मेरा ब्रॉडबैंड नहीं है। डायलअप जो है ये स्लोएस्ट होता है, ठीक है, ये स्लोएस्ट कनेक्शन है। तो डायलअप हमारा क्या है, ये ब्रॉडबैंड कनेक्शन है ये। क्यों? क्योंकि डायलअप जो होता है वो आपका भाई केबल फास्ट होता है, ऐसा मत बोलो, केबल केबल जो है वो फास्टेस्ट मोड है। आपका डायलअप जो होगा वो सबसे स्लोएस्ट मोड होता है। इंटरनेट चलाने के लिए सबसे स्लोएस्ट मोड है वो मेरा डायलअप है। सिर्फ टेलीफोन लाइन का इस्तेमाल करके यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये मेरा डायल। अच्छा, जितने भी बच्चे लाइव क्लास ले रहे हैं, बिल्कुल ये आप देख सकते हैं यार, दिल्ली पुलिस के लिए भी देख सकते हैं, जितने भी बच्चे लाइव क्लास ले रहे हैं मुझे एक बार कमेंट करके बता दीजिए कि सर मैं सीजीएल की तैयारी कर रहा हूं, मैं सीएचएसएल की तैयारी कर रहा हूं, मैं दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहा हूं, मैं इसकी तैयारी कर... आपका जो भी लक्ष्य है अपने कमेंट में जरूर कीजिए, क्योंकि सीरीज का नाम ही मैंने लक्ष्य रखा है। जब ल... सर मैं एक वीक से आपका वीडियो देख रहा हूं, स्टार्ट किया हूं, बहुत सर्च कर करके आपका बहुत अच्छा लगा सर, आज लाइव में जुड़ा हूं, बहुत बहुत शुक्रिया पलक। थोड़ा सा इस सेशन को थोड़ा दू, दूसरों तक भी पहुंचाइएगा। आप गुजरात से हैं, बहुत बहुत स्वागत है पूरे गुजरात वासियों का यहाँ पे।
ठीक है, वेरी गुड। फारूक है, सीजीएल के बच्चे हैं, पूजा कुमारी, सविता भी सीजीएल के हैं, एमटीएस के हैं, मौसमी सीजीएल के स्टूडेंट रही है। वाह, मतलब हर एग्जाम के हैं, दैट्स अ राइट वे। तो बस मैं आपको डिसअपॉइंट नहीं करूंगा, ये मैं पहले ही कह देता हूं, ठीक है। आप बस लगातार बनाए रखिएगा, कंटिन्यूटी बनाए रखिएगा। एमटीएस वाला जो सिर्फ एसएससी एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं वो अगर नहीं भी पढ़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जो सिर्फ एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं उसको यहां पे तैयारी करने की आवश्यकता, कंप्यूटर पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन आप सीजीएल सीएचएसएल का फॉर्म अप्लाई किए, सीजीएल का फॉर्म अप्लाई किए या डीडीए वगैरह का अप्लाई किए, आप क्लास कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ एमटीएस है तो भाई कोई बात नहीं, ऐस करो, मौज करो, घर में बैठ के सोए रहो, ठीक है। चलिए तो गाइस बात करते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन में कुछ इस प्रकार से, rules for exchanging data between computer are called. दोस्तों कंप्यूटर में जो डेटा एक्सचेंज होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? Rules and regulation which is used it. चलिए वेरी गुड दोस्तों, रूल्स एंड रेगुलेशन जो इंटरनेट में इस्तेमाल किया जाता है जिससे हम लोग नेटवर्किंग का काम कर रहे होते हैं, तो उस रूल्स रेगुलेशन को क्या कहते हैं? That is a procedure, that is a protocol, that is a hyperlink या दैट इज अ प्रोग्राम, क्या कहते हैं? तो गाइस जो भी प्रोटोकॉल्स का इस्तेमाल किया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग प्रोटोकॉल्स कहते हैं, उसे हम लोग प्रोटोकॉल्स कहते हैं। प्रोटोकॉल का मतलब ही होता है set of rules and regulation used in networking is known as a protocol, ठीक है। Very good, very good, very good. चलिए नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं guys. Perform simple mathematical mathematics for the CPU. इनमें से कौन सा है जो सिंपल मैथमेटिक्स का काम करता है, किसके लिए? सीपीयू के अंदर। सीपीयू के अंदर सिर्फ और सिर्फ मैथमेटिक्स का काम करने वाला टर्म इनमें से कौन सा है? तो वो मेरा बसेज है, रजिस्टर है, डीआईएमएम है, या फिर हमारा क्या, I am from Ayodhya, I am from Assam, I am from Haryana. वाह, मतलब कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक लोग यहां पे जुड़े हुए हैं। इससे अच्छी खूबसूरती क्या हो सकती है किसी ऑनलाइन क्लास की, कि यहां पर कश्मीर के भी बच्चे जुड़े हुए हैं और कन्याकुमारी के भी बच्चे जुड़े हुए हैं। यह है खूबसूरती ऑनलाइन क्लास की। तो एक क्लैप तो बनता है भाई ऑनलाइन क्लास के नाम पर, ठीक है। मतलब ये शुक्रिया करो वह मोड का कि हमें ऑनलाइन क्लास मिल रहा है और हम अपने, अगर हम गांव में भी हैं तो अपने घर में बैठ के ऐसी क्लासेस ले पा रहे हैं जिससे मेरा सिलेक्शन होगा। तो गाइज ये थैंक यू होगा जरूर ऑनलाइन क्लास का, ठीक है। बिल्कुल राइट आंसर के बारे में बात करता हूं गाइस। राइट आंसर हमारा क्या है? तो राइट आंसर हमारा हो गया, तो हमारा A L U is the right answer, arithmetical logical unit is the right answer. Very good, arithmetical logical unit is the right answer, ठीक है। अजमेर से है, जम्मू से है, वेरी गुड, नाइस। मैं बोला ना यार, मतलब प्रफुल्लित हो जाता हूं। तो guys that is the A L U, arithmetical logical unit. Basically वो मेरा जो अर्थमेटिक का काम करता है गाइस। यहां पे याद रखिएगा बच्चों, यहां पे याद रखिएगा, ए एल यू कहने का मतलब है अर्थमेटिक, ठीक है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट हो गया, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है, ठीक है। तो बेसिकली ये चीज अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। अच्छा एक बात और मैं आपको बता, अगर एग्जाम में ये लिखा रहता, एग्जाम में ये लिखा रहता कि अगर सिर्फ अर्थमेटिकल फर्म, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि अगर मान लो कि अर्थमेटिकल और लॉजिकल अलग किया हुआ रहता, तो अगर यहाँ पे मैथमेटिकल बोला है तो आपको अर्थमेटिक पे टिक करना, तो डिपेंड करता है कि क्या पूछा गया है। तो बेसिकली एएलयू में क्या है, ए भी है और एल भी है। तो अर्थमेटिक में क्या आता है, प्लस माइनस गुना भागा है, वो अर्थमेटिक में आता है। और लॉजिकल में क्या आता है, greater than less than and और ये सब लॉजिकल ऑपरेशन में आता है। तो क्या पूछा गया ये दिमाग में रखना, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में बात करते हैं, the report card and merit list form the, ठीक है, रिपोर्ट कार्ड और मेरिट लिस्ट जो होता है वो क्या बनाता है? अगर हम आपका रिपोर्ट कार्ड लेते हैं या मेरिट लिस्ट बनाते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं गाइस, वो हमारा इनपुट डेटा कहा जाता है, आउटपुट डेटा कहा जाता है, डेटा प्रोसेसिंग कहा जाता है, या फिर मेरा सेंट्रल प्रोसेसिंग कहा जाता है। रिपोर्ट पूछा गया बेटा, रिपोर्ट पूछा गया है वो किस कैटेगरी में हमारा आता है, ये आपसे सवाल पूछा गया है। रिपोर्ट जो है, ठीक है, तो गाइज अगर रिपोर्ट के बारे में बात किया जाए तो उसे हम लोग आउटपुट डेटा कहेंगे, that is the right answer, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। A program written in high level language is referred to. एक प्रोग्राम है जो हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा गया, हाई लेवल लैंग्वेज कहने का मतलब होता है वो लैंग्वेज जिसको आप आसानी से समझ सकते हैं, उसे हाई लेवल लैंग्वेज कहा जाता है। जैसे जो सी में लिखा जाता है, सी प्लस प्लस में लिखा जाता है, जावा में लिखा जाता है, वो आपका हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होता है। तो गाइज आपसे ये पूछा गया है कि हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को क्या कहा जा सकता है। तो गाइज अगर मैं पूछूं यहाँ पे हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को हम लोग यहाँ पे क्या कह सकते हैं, यहाँ पे सोर्स कोड कहा था। सोर्स कोड कहने का मतलब है कि वो कोड जो यूजर टाइप करता है उसे हम लोग सोर्स कोड कहते हैं। वो कोड जिसको यूजर टाइप करता है उसे हम लोग सोर्स कोड कहते हैं, दैट्स इट, ठीक है। तो सोर्स कोड हमारा क्या हो गया, तो यूजर रिटेन कोड को सोर्स कोड कहते हैं, और जो कंप्यूटर समझता है उसे ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं। सोर्स कोड क्या हो गया, जो यूजर टाइप करता है, और ऑब्जेक्ट कोड क्या हो गया, जो यूजर सम, कंप्यूटर समझता है। यानी कि हार्डवेयर फ्रेंडली जो कोड है उसे ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं, जो यूजर फ्रेंडली कोड है उसे हम लोग सोर्स कोड कहते हैं, दैट्स इट. तो ये हो गया इसके बारे में, तो याद रखिएगा, आई होप क्लियर हो गया होगा। चलिए, who design the first first electronic computer ENIAC. ENIAC जो दुनिया का पहला जनरल पर्पस कंप्यूटर था उसको डिजाइन किसने किया था? इनियक जो आपका मतलब कह सकते हैं कि फर्स्ट जनरल पर्पस कंप्यूटर है, यानी कि आम लोगों तक जब कंप्यूटर पहुंचा तो वो मेरा इनियक ही था, electronic numerical integrated automatic computer. तो उसको डेवलप किसने किया गया था, वो बेसिकली जे परस्पर एकट और जॉन मॉकली साहब ने। साहब कह रहे हैं कि सर जोसेफ पट वैन न्यूमन तो नहीं किए थे, वो किए थे परस्पर एकट और जॉन मॉकली। याद रखिएगा जे परस्पर एकट और जॉन मॉकली साहब थे जो इनियक, यूनिवैक ये सारे कंप्यूटर का इन्वेंशन है, इन दो तीन दोस्तों ने मिलके किया था, जे परस्पर एकट और जॉन मॉकली, ठीक है। तो गाइज याद रखिएगा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पार्ट पे बात करते हैं। Which of the following is our language processor. अगर मैं देख पा रहा हूं, हाँ, इनमें से कौन, किसको हम लोग लैंग्वेज प्रोसेसर कहते हैं? बिल्कुल मेरी क्लास इसी टाइम पे रोजाना होगा, तो राइट आंसर की बात करता हूं। बिल्कुल यहां पे असेंबलर भी है लैंग्वेज प्रोसेसर और कंपाइलर भी है, तो both A and B is the right answer. इसको हम लोग लैंग्वेज प्रोसेसर भी कह सकते हैं या इसको हम लोग इसको हम लोग आ, क्या और कह सकते हैं, इसको लैंग्वेज प्रोसेसर भी कह सकते हैं और इसको हम लोग ट्रांसलेटर भी कह सकते हैं। Both are the right answer. चलिए अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, C basic COBOL and Java. C basic COBOL and Java are example of which language. C का नाम सुना है, बेसिक का नाम सुना है, बेसिक यहाँ पे कॉमा देता हूं, beginner all purpose symbolic instruction code, ठीक है, beginner all purpose symbolic instruction code है, beginner all purpose symbolic instruction code है। तो गाइज ये जो है वो किस कैटेगरी में आता है? तो बेसिकली ये जो है वो आपका हाई लेवल लैंग्वेज की कैटेगरी में आता है। अब आपके दिमाग में सर लो लेवल में क्या आता है? तो बेसिकली याद रखिएगा लो लेवल में आपका सिर्फ मशीन लैंग्वेज आता है, M S C H I N E machine, और आपका असेंबली लैंग्वेज, मशीन और असेंबली लैंग्वेज है, ये आपका लो लेवल में आता है, रेस्ट आपका सारा हाई लेवल में आता है, दैट्स इट, ठीक है। चलिए अब आते हैं अगले क्वेश्चन में, which electronic component used in first generation computer. दोस्तों फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में, फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में कौन सा कंपोनेंट का इस्तेमाल किया जा रहा था? तो गाइस फर्स्ट जनरेशन हम लोग क्या इस्तेमाल करते थे? तो वहां पे हम लोग वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल करते थे। फर्स्ट में वैक्यूम ट्यूब का, सेकंड में ट्रांजिस्टर का, ठीक है, सेकंड में ट्रांजिस्टर का, और थर्ड में मेरा आईसी का, थर्ड में मेरा आईसी का इस्तेमाल हो रहा था। और वीएलएसआई जो है वो मेरा फोर्थ जनरेशन में इस्तेमाल हो रहा था। तो किस जनरेशन में कौन सा इक्विपमेंट इस्तेमाल होता है? ठीक है, बिल्कुल सूरज बिल्कुल करेगा यार, एमटीएस में नहीं करेगा, एमटीएस में कंप्यूटर नहीं आता, ठीक है, एक दो क्वेश्चन आ गया तो आ गया, ठीक है, एक दो क्वेश्चन आ गया तो आ गया, ठीक है, दैट्स इट. चलिए तो गाइज ये हमारा हो गया। आफ्टर that next question पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, a series of statement explaining how the data is to be process is called. एक सीरीज ऑफ स्टेटमेंट है, एक सीरीज ऑफ स्टेट, पता नहीं एक लोग दो का ऐसा ऐसा इमोजी आता है, मैं कंफ्यूज हो जाता हूं, ठीक है, मैं कंफ्यूज हो जाता हूं।
कि ऐसे ऐसे इमोजी क्या भाई, इसका कहने का मतलब क्या है, इस इमोजी का मतलब ही नहीं समझ पाता। प्रभा, प्रभा रुको यार, प्रभा मैं आपकी बातों को समझ पा रहा हूं, आपको जो सवाल है मैं जवाब देता हूं, थोड़ा सा मुझे समझ समय दो उसके लिए, ठीक है। 2024 वाला आया होगा और क्या, ठीक है। तो गाइज अगर मैं बात करता हूं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा series of statement explaining how the data is to be process is known as, उसे हम लोग क्या कहते हैं गाइस, उसे हम लोग प्रोग्राम कहते हैं। वो मेरा प्रोग्राम का, that is the program is the right answer, program is the right answer. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, who design the first computer mouse. दुनिया का पहला कंप्यूटर माउस जो था उसको किसने डिजाइन किया था? दुनिया का पहला कंप्यूटर जो माउस था दोस्तों उसको किसने डिजाइन किया था? That is the Douglas Engelbart, William Engels ने किया था, uh, या फिर ऑनियन किसने किया था? बड़ा अजीब अजीब नाम लिखा हुआ है, तो बस याद रखिएगा दुनिया का जो पहला माउस था उसको डेवलप किया था किसने? डगलस एंजलबर्ट ने। कीबोर्ड किसने किया था? तो क्रिस्टोफर लेथम सॉल थे, क्रिस्टोफर लेथम सॉल जिन्होंने कीबोर्ड की खोज की थी। डगलस एंजलबर्ट थे जिन्होंने माउस की खोज थी, 2013 में ये क्रॉस कर गया, मतलब गुजर गए, ठीक है। तो ये हो गया इसके बारे में। उसके बाद कंप्यूटर में आपको पता है कि चार्ल्स बेबेज थे जो कंप्यूटर के पिता है, ठीक है। कंप्यूटर की माता कौन है? तो लेडी ऑगस्टा एडा है, वो कंप्यूटर की माता है। इंटरनेट के पिता कौन है? इंटरनेट के पिता हमारे विंट सर्फ साहब है जो इंटरनेट के पिता के नाम से जाने जाते हैं। उसके बाद ईमेल पहला किसने भेजा था? तो रे टॉमलिंसन भाई साहब थे जिन्होंने दुनिया में पहली बार ईमेल भेजा, that's it. तो ये हो गया इसके बारे में। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, which of this sets of logic gates are designed as a universal gate. इनमें से किस गेट को यूनिवर्सल गेट कहा जाता है? यूनिवर्सल गेट की कैटेगरी में इनमें से कौन कौन आता है? तो बच्चों याद रखिएगा। चलिए तो गाइज अगर मैं बात करता हूं यहां पे यूनिवर्सल गेट किसको कहते हैं, तो नैंड और नॉर को हम लोग यूनिवर्सल गेट कहते हैं, याद रखिएगा। उसके बाद और नॉट और एंड जो है इसे हम लोग बेसिक गेट कहते हैं। ये मेरा बेसिक लॉजिक लॉजिक गेट होता है, ये बेसिक लॉजिक गेट हो गया, ये मेरा यूनिवर्सल हो गया। इसके अलावा आपका एक्स नॉर हो गया, आपका एक्स नॉर हो गया या फिर एक्सॉर हो गया, ये दोनों को कहा जाता है डिराइव्ड गेट। इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? तो इसे हम लोग कहते हैं डिराइव्ड लॉजिक गेट कहा जाता है। तो कितने गेट हो गए? दो यहां हो गया, तीन चार यहां पे हो गया, तीन यहां पे हो गया, यानी कि सात लॉजिक गेट टोटल होते हैं, ठीक है। जरूर जरूर जरूर। चलिए तो गाइज ये हमारा समझ में आ गया कि बेसिकली आपको याद रखना है यूनिवर्सल गेट दो ही है, यूनिवर्सल गेट दो ही है, यूनिवर्सल गेट दो ही, नैंड और नॉर, और और नॉट नैंड है जिसको बेसिक गेट कहते हैं, और ये मेरा ड्राइव्ड गेट की कैटेगरी में आता है, that is okay, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है? In digital system one byte is equal to, digital system में एक बाइट के बराबर क्या होता है? एक बाइट बराबर how much. तो दोस्तों एक बाइट बराबर क्या होता है? एक बाइट बराबर क्या होता है? तो एक बाइट बराबर आठ बिट होता है, ठीक है।
या इसको दो निबल भी कह सकते हैं, इसको या तो दो निबल भी कह सकते हैं, दो निबल भी इसको कह सकते हैं। खैर वैसा कुछ लिखा नहीं है, लेकिन इक्वल टू हाँ हाउ मेनी बिट्स लिखा हुआ है, तो आंसर मेरा हो गया आठ बिट हो गया। वही अगर निबल लिखा रहता तो मेरा दो निबल होता, एक बाइट बराबर दो निबल भी हमारा होता है। तो ये मेमोरी हिरार्की पूरा याद होना चाहिए कि बिट में क्या होता है, बाइट में क्या होता है, केबी की वैल्यू कितनी होती है, एमबी की कितनी वैल्यू होती है, ये भी हम आगे आने वाले समय में आपको बताते रहेंगे, ठीक है। रोजाना लेकिन शाम पांच बजे जुड़ना जरूर यार, कि शाम पांच से छह है, अगर आपको एग्जाम क्वालिफाई करना तो बस ये समय याद रखना और इस समय पे एसएससी अड्डा यूट्यूब चैनल को याद रखना और यहाँ पे जुड़ जरूर जाइएगा। इस समय पे आपको वो हर जरूरत को मैं पूरा करूंगा जो आपको एग्जाम के लिए रिक्वायर्ड है, ठीक है। चलिए तो गाइज ये हो गया इसके बारे में। तो ये था आज का सेशन। यस ये था आज का सेशन। मैं उम्मीद करूंगा कि बहुत फ्रूटफुल सेशन रहा होगा, बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस आपको करके दिए होंगे। कल मैं फिर आऊंगा, कल इसी समय पे आऊंगा आपसे मिलने के लिए, और ऐसे ही दूसरा मॉडल पेपर होगा जो एसएससी के लिए हम सॉल्व कर रहे होंगे, ठीक है। तो गाइज आप जुड़िएगा जरूर शाम पांच बजे, और अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। मिलते हैं फिर अगले बैच में, तब तक के लिए good good bye, wish you all the best दोस्तों।